जम्मू कश्मीर के मौजूदा हालात हैं जैसे भी हैं और किसानों को इस बार भारी बर्फबारी का सामना करना बड़ता हमारे साथ CPM नेता यूसिप तरिगामी साथ जो किसानों को नुकसान हुआ था उसके बाद एक टीम गई थी सेंटर से तमाम मिनिस्टर्स की यह कहा गय हुई और वो भी अरली स्टेज जब ठांड शरू हो गई और बरबारी इतनी हो गई कि न सिर्फ फल तबाह हो गया स्टैंडिंग क्राप तबाह हो गया बलकि दरकत भी उजड़ गए और यहां से इस पहले मनिस्टरों से पहले एक डिलेगेशन आया था किसान नेताउं का वो संगरश कमीटी के नाम पर जिसमें सी पीम से तालोक रखने वाले योगिंदर यादू जी थे और बाकी लोग भी थे वो मुक्तिन फलाकू में गए वहां के मुकामी किसानों के लेडरों के साथ उन्होंने खुद देखा और उन्होंने फिर वहां पर वहां से आकर यहा नेशनल कलमिटी करार दिया जाए इच अनप्रिसिडंटिट आज तक ऐसा हुआ नहीं है बरबारी होती है नुक्सान भी होता है लेकिन आज यह जो बरबारी थी इसने तो पूरा नसिर फसल तबा की बलके दरखत भी तबा कर दिये और पूरा सरमाया यही है वहां के ग्रो बाद हो गया और इसके अलावा जो जहफरान है वो बनता है उसकी फसल भी उजड़ गई यह खुद उन्होंने भी देखा जाइज़ा लिया उसके बाद आमने बार बार वहां से मतालबा यही किया कि इसको नेशनल कलमिटी करार दिया जाए और इस बार किसानों की जो हालत है उसको देखते हुए ज्यादा मावज़ा मिलना चाहिए रिलीफ नहीं बिलकि मावज़ा मिलना चाहिए लेकिन बदकिसमती से ऐसा हुआ नहीं अभी तक 36 मिनिस्टर तो आए कश्मीर में सिर्फ 5 मिनिस्टर आए और वो उन अलाकों में गए भी नहीं शहर में ही रहे सिर वहां भी जो किसानों को नकसान हुआ उनकी जो क्राप है शाली की मकी की वो तबाह हो गई बारिशों की वज़ा से उनको भी कोई मावज़ा नहीं मिला और अभी जमो कश्मीर की सरकार ने SDRF के तहत वहां कुछ थोड़ा सा रिलीफ दिया कितना दिया जो लास्ट येर बर बहुत बहुत शुक्री आपका तर तो ये जमो कश्मीर की जो हालत है और किसानों के जो नुकसान है कि पिछले सालों के मुकाबले नुकसान काफी ज्यादा है और पिछले सालों के मुकाबले जो राहत मिलनी चाहिए थी वो काफी अब कम हो गई है डिली से कैमेरा परसन अ आटक सुराज एक्सक्रेस